नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज के सुर्खियों पर। Corona में बढ़ी अंडे की डिमांड, 11% प्रोटीन कंटेंट वाले इस हाई प्रोटीन आइटम की कीमत बहुत कम। और बैंकिंग शेयरों में मुनाफा वसूली, शेयर बाजार भी मायूस, 132 अंक टूटा सेंसेक्स। दुनिया की अन्य प्रमुख मुद्राओं के मुकाबले डॉलर की मजबूती के दबाव में अंतर बैंकिंग मुद्रा बाजार में रुपया शुक्रवार को 8 पैसे कमजोर हुआ और कारोबार की समाप्ति पर एक डॉलर बहत्तर दशमलव इक्यानवे रुपए का बिका। इससे पहले गुरुवार को भारतीय मुद्रा 18 पैसे की मजबूती के साथ बहत्तर दशमलव इक्यानवे रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुई थी। रुपए पर आज शुरू से ही दबाव रहा है। यह 9 पैसे लुढ़क कर तिहत्तर रुपए प्रति डॉलर पर खुला। कारोबार के दौरान एक समय यह तिहत्तर दशमलव तेरह रुपए प्रति डॉलर तक कमजोर हुआ। बाद में इसमें कुछ सुधार देखा गया। कारोबार की समाप्ति से पहले बहत्तर दशमलव छियानवे रुपए प्रति डॉलर के दिवस के उच्चतम स्तर से होता हुआ अंत में यह बहत्तर दशमलव निन्यानवे रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ। दुनिया की अन्य छह प्रमुख मुद्राओं के बास्केट में डॉलर सूचकांक के मजबूत होने से रुपए पर दबाव रहा है। Bureau report, BCN news. Reserve bank के नीतिगत बयान के बाद घरेलू शेयर बाजार दबाव में आ गए और सेंसेक्स तथा निफ्टी शुरुआती बढ़त गंवाते हुए लाल निशान में बंद हुए। बीएसई का सेंसेक्स 30 शेयरों वाला संवेदी सूचकांक एक सौ बत्तीस दशमलव अड़तीस अंक यानी शून्य दशमलव पच्चीस प्रतिशत लुढ़क कर बावन हजार सौ दशमलव शून्य पाँच अंक पर बंद हुआ। रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा के बाद बैंकों के शेयरों में मुनाफा वसूली से बाजार नीचे आया है। तेईस शेयरों पर आधारित सेंसेक्स एक सौ बत्तीस दशमलव अड़तीस अंक यानी शून्य दशमलव पच्चीस प्रतिशत की गिरावट के साथ बावन हजार सौ दशमलव शून्य पाँच पर बंद हुआ। निफ्टी भी बीस दशमलव दस अंक टूटकर पंद्रह हजार छह सौ सत्तर दशमलव पच्चीस अंक पर बंद हुआ है। सेंसेक्स के शेयरों में सर्वाधिक नुकसान में नेस्ले इंडिया रही, इसमें करीब 2% की गिरावट आई। इसके अलावा भारतीय state bank, HDFC bank, Axis bank, ICICI bank, Reliance industries, HUL और डॉक्टर रेड्डीज में भी गिरावट रही। वित्तीय खासकर बैंकों के शेयरों में मुनाफा वसूली से बाजार में हल्की गिरावट आई है। रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा में मुद्रास्फीति में हल्की वृद्धि के अनुमान से सरकारी प्रतिभूतियों पर प्रतिफल शून्य दशमलव शून्य तीन प्रतिशत बढ़ा। इससे बैंक शेयरों में मुनाफा वसूली की गई। Bureau report, BCN news. Lockdown के कारण जूस और चाय की टपरी बंद होने के चलते शक्कर की डिमांड नहीं होने से भाव स्थिर चल रहे हैं। इस बार त्योहार भी चले गए, लेकिन शक्कर के भाव में किसी तरह से कोई उछाल नहीं आया है।
व्यापारियों के अनुसार corona के कारण लोग चाय की जगह काढ़े का इस्तेमाल अधिक कर रहे हैं, जिसके चलते शक्कर की खपत पहले के मुकाबले काफी कम हो गई है। शक्कर की जगह अभी मसालों की खपत बढ़ी है। इसके चलते शक्कर के भाव थोक में चौंतीस से पैंतीस रुपए और चिल्लर में छत्तीस रुपए प्रति किलो पर स्थिर बने हुए हैं। शक्कर इस बार लोगों को राहत देते नजर नहीं आ रही है। इस वर्ष तेलों ने लोगों को जमकर रुलाया। तेल के भाव ऊंचे में जाकर ठहर गए हैं। लोग तेलों की कीमतों के नीचे आने का इंतजार कर रहे हैं। Bureau report, BCN news.
विदेशों में दोनों कीमती धातुओं में चल रही तेजी से घरेलू स्तर पर भी शुक्रवार को सोने चांदी में मजबूती देखी गई। एमसीएक्स वायदा बाजार में सोना एक सौ इक्यानवे रुपए यानी शून्य दशमलव उनचालीस प्रतिशत चमक कर अड़तालीस हजार आठ सौ अड़सठ रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया। सोना मिनी भी एक सौ तिरानवे रुपए की बढ़त में अड़तालीस हजार छह सौ बासठ रुपए प्रति 10 ग्राम पर रहा। चांदी तीन सौ साठ रुपए यानी शून्य दशमलव इक्यानवे प्रतिशत की मजबूती के साथ इकहत्तर हजार एक सौ सत्तर रुपए प्रति किलोग्राम के भाव बिकी। देश में corona महामारी की वापसी से अंडे की डिमांड एक बार फिर बढ़ गई है। इससे एक अंडे की रिटेल कीमत बढ़कर छह से सात रुपए हो गई है, जो जनवरी और फरवरी के दौरान पाँच रुपए के करीब बिक रहा था, क्योंकि उस दौरान बर्ड फ्लू से अंडे की खपत और उत्पादन दोनों प्रभावित हुई थी।
कोविड 19 के संक्रमितों के लिए भरपूर प्रोटीन वाले फूड अंडे को भोजन में शामिल करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि अंडे में 11% प्रोटीन कंटेंट होता है, जिसकी वजह से लोग कम कीमत पर मिलने वाले इस हाई प्रोटीन आइटम को जमकर खरीद रहे हैं। इसका नतीजा ये रहा कि पिछले कुछ महीनों में अंडे की खपत में तेजी आई है। जून में मासिक आधार पर प्रति व्यक्ति अंडे की खपत औसतन सात थी, जो बर्ड फ्लू के चलते घटकर चार हो गई। हालांकि corona की दूसरी लहर में अंडे की डिमांड बढ़ी और मार्च 2021 में प्रति व्यक्ति अंडे की खपत सात हो गई। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक 2019 और 20 के दौरान भारत में अंडे का प्रोडक्शन 140 अरब रहा, जो 2018 और 19 में 103 अरब था। कुल उत्पादन का अट्ठानवे प्रतिशत अंडा देश में ही खपता है। फाइनेंशियल ईयर 1985 से 1986 में 16.1 अरब अंडों का प्रोडक्शन हुआ था। corona महामारी से अंडे का कारोबार करने वाली कंपनियों का बिजनेस भी मासिक आधार पर पिछले कुछ महीनों में 100% यानी दोगुना बढ़ा है, क्योंकि ग्राहकों में हेल्थ और इम्यूनिटी को लेकर सतर्कता बढ़ी है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
corona में बढ़ी अंडे की डिमांड, 11% प्रोटीन कंटेंट वाले इस हाई प्रोटीन आइटम की कीमत बहुत कम। और बैंकिंग शेयरों में मुनाफा वसूली, शेयर बाजार भी मायूस, 132 अंक टूटा सेंसेक्स।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।